आज के इस वीडियो में कुछ इस तरह का स्टेटस एडिटिंग करना सिखाने वाला हूँ डीजे रिमैक्स सॉन्ग के साथ, जो कि अभी आपने स्क्रीन के ऊपर देखा आप कैसे बनाएंगे कंप्लीट मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो बिना वीडियो को स्किप किए कंप्लीट ज़रूर से देखना और गाने का को, गाना कौन सा है वो मुझे आपको बत, बिल्कुल बताने की ज़रूरत नहीं है, आपने सुन लिया होगा। तो आप इस तरह का स्टेटस कैसे बनाएंगे कंप्लीट मैं आपको सिखाने वाला हूँ। आज इस वीडियो में आपको वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप ऑल मटेरियल को कैसे डाउनलोड करेंगे, जितने भी प्रोजेक्ट मैंने यूज किए आप उनको कैसे यूज करेंगे, कैसे ऐड करेंगे, किन किन एप्लीकेशन का आपको यूज करना होगा ताकि आप इस तरह का स्टेटस को आसान तरीके से बना पाएंगे। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहना, आप अच्छी तरीके से स्टेटस को बनाना सीख जाएंगे अपने फोटो के साथ। अगर आप ये जो स्टेटस बनाते हैं इससे अगर आप मैं जो बोलता हूँ उस तरीके से अगर बनाते तो आप व्हाट्सएप पर कहीं पर भी शेयर करेंगे इसकी क्वालिटी ख़राब नहीं होगी। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको क्वालिटी की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। ऐसी ट्रिक बताऊंगा, वीडियो को कहीं पर भी मैं बता सकता हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में किसी भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। यहाँ पर मैं सिंपल से गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप सर्च करेंगे, यहाँ पर आप देखिए ऊपर भी आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आप सर्च करेंगे, मेरी वेबसाइट को सर्च करेंगे जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, A S R K H A R D A dot I N. ये वाली वेबसाइट आपको सर्च करनी है जो कि आप साइड में देख सकते हैं। उसके बाद आपको जस्ट इस पर क्लिक कर देना है। आपके सामने मेरी वेबसाइट इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अगर आप यहाँ से नहीं आ पाते हैं तो डायरेक्ट आपको लिंक भी मिल जाएगा वीडियो को डिस्क्रिप्शन से, आप वहां से क्लिक करके भी आ सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपल से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको हाल ही की पोस्ट मिलेगी जो कि अभी मैंने लिखी है इसी सॉन्ग की। आपको यहाँ पर रीड मोर इस पर आपको क्लिक करना है। जस्ट आप इस पोस्ट के अंदर ओपन हो जाएंगे। अगर आप इसको कंप्लीट देखते हैं तभी आप आसान तरीके से ऑल मटेरियल को डाउनलोड करना सीख जाएंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर ये फोटो आपको मिल जाएगा जो कि मैंने यूज किया, जो भी अभी आप वीडियो देख रहे हैं उसी वीडियो का थंबनेल है। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आप इस पूरा आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। इस आर्टिकल मैंने पढ़ सकते हैं, इस आर्टिकल मैंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको बता रखा है, आप आसान तरीके से यहाँ पर भी सीख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आप और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको एक बटन मिलेगा क्लिक टू डाउनलोड का। सिंपल से आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको 20 सेकंड का इंतजार करना होगा। उसके बाद आपके सामने एक डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद किन किन प्रोजेक्ट को कैसे इंपोर्ट करना है सब कुछ आपको कंप्लीट बताऊंगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड वाली फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से।
नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको सारे प्रोजेक्ट के लिंक मिल जाएंगे जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप जिस भी प्रोजेक्ट को इंपोर्ट करना चाहते हैं, यहाँ पर जैसे बीट मार्क का प्रोजेक्ट है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट ओपन हो जाएंगे अलाइट मोशन में और डायरेक्ट यहाँ से क्लिक करके उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ डायरेक्ट अलाइट मोशन में, आपके सामने आप खुद यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपल से यहाँ पर इंपोर्ट का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना, आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। इंपोर्ट पर आप क्लिक करेंगे, आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। और सबसे पहले आपको जो बीट मार्क का प्रोजेक्ट है इसको क्लिक करके यहाँ से इंपोर्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ओपन कर लेना, ये ऑटोमेटिक इस तरीके से ओपन हो जाएगा। वापस आप बैक आएंगे और यहाँ से आप वापस क्रोम ब्राउजर में आएंगे और यहाँ पर इफेक्ट आएगी, इसको क्लोज कर देंगे यहाँ से ऊपर से। उसके बाद नीचे जो प्रोजेक्ट है वो है एक्सएमएल प्रोजेक्ट। एक्सएमएल प्रोजेक्ट को इंपोर्ट कैसे करते हैं, आप इस पर क्लिक करेंगे, जो एक्सएमएल प्रोजेक्ट है आप उसको डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद फाइल मैनेजर में जाएंगे और जहां पर भी आपका एक्सएमएल प्रोजेक्ट है आप उस पर जाकर उस पर क्लिक करके शेयर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद डायरेक्ट उसको अलाइट मोशन में एंड शेयर कर लेंगे तो वो डायरेक्ट आपके अलाइट मोशन में ऐड हो जाएगा। ठीक है, आपको पता होगा एक्सएमएल प्रोजेक्ट को कैसे इंपोर्ट किया जाता है। तो उसके बाद तो बाकी जो प्रोजेक्ट है वो सारे आपको मिल जाएंगे, यानी कि जो फॉन्ट है, बाकी जो टेम्पलेट है, सब कुछ आपको मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से क्लिक करके उनको डाउनलोड ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या, आपको मोबाइल में अलाइट मोशन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो ये प्रोजेक्ट हमने ऐड किया अभी आपके सामने। प्रोजेक्ट पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये रहा मेरा प्रोजेक्ट जो कि सबसे ऊपर मिल जाएगा, जो कि जस्ट मैंने अभी आपको ऐड करके बताया है। और जो दूसरा प्रोजेक्ट है जो टैक्ट इफेक्ट है, स्नैक इफेक्ट है, कुछ इस तरीके से आपको भी, आप भी उसको क्लिक करके इस तरीके से इंपोर्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको क्या करना है, स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। ये जो तीनों लाइनों है, ये तीनों जो, ये तीन जो लाइनें हैं आप इनको इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद बीच में क्लिक करके आपको कॉपी थ्री लेयर कर लेना है। फॉन्ट भी आपको उसी, उसी जहाँ से मैं आप आपको बताया प्रोजेक्ट, उसके नीचे आप फॉन्ट मिल जाएगा, आप वहाँ से फॉन्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अलग से भी लिंक मिल जाएगा। आपको यहाँ से बैक आना है, कॉपी करने के बाद आप आएंगे डीजे सॉन्ग बीट मार्क वाले प्रोजेक्ट में और यहाँ से आपको सबसे आगे आना है और बीच में क्लिक करके यहाँ से आपको पेस्ट थ्री लेयर कर लेना है। तीनों लाइनें यहाँ पर पेस्ट हो चुकी है और तीनों लाइनों की साइज इस पॉइंट तक होनी चाहिए। यहाँ पर आप देखते हैं बिल्कुल बरोबर है, कुछ भी आगे पीछे करने की ज़रूरत नहीं है और इनमें यही लाइरिक्स आएगी। तो जो बैकग्राउंड है उसमें आपको ब्लैक ही रखना है और इसमें जो हम ग्लो इफेक्ट लगाने वाले हैं वो कैसे लगाएंगे वो बाद में बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, आगे वापस अगले पॉइंट पर जाना है, बीच में क्लिक करके आपको पेस्ट थ्री लेयर कर लेना है। अगले पॉइंट पर जाएंगे, इन तीनों लाइनों की साइज आपको इस पॉइंट तक रखनी होगी। इसके लिए आप फर्स्ट वाली लाइन पर क्लिक करेंगे, स्पीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। आगे आएंगे वापस दूसरी लाइन पर क्लिक करेंगे और स्पीड वाले ऑप्शन से इसकी साइज को भी यहाँ तक आप रख लेंगे और इस लाइरिक्स की साइज को भी यहाँ तक रख लेंगे, यानी कि तीनों की साइज यहाँ तक हो चुकी है। अब यहाँ पर जो लाइरिक्स आएगी, जो लाइरिक्स मैंने यूज किया वो मैं आपको दे दूंगा। तो मैंने अपनी लाइरिक्स को नोटपैड एप्लीकेशन में पेस्ट कर रखा है। मैं आज को नोटपैड में यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, इस तरीके से लाइरिक्स में आपको दे दूंगा। फर्स्ट लाइन तो ये तो हमको डालने की जरूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी मैंने डाल रखी है। दूसरी जो लाइन है लास्ट पे किया, इस लाइन को आप यहाँ से कॉपी करके वापस आएंगे डायरेक्ट अलाइट मोशन में और ये जो लाइन आपने नीचे डाल रखी है इस पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको एडिट टेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, इसको यहाँ से हटा देंगे और जो लाइन अभी आ रही है उसको आप यहाँ पर सिंपल से पेस्ट करेंगे। इसमें आपको दूसरा सा फॉन्ट ले लेना है क्योंकि ये फॉन्ट अगर आप लेंगे तो यहाँ पर ये हिंदी फॉन्ट है, ठीक है। आपको क्या करना है, फॉन्ट पर क्लिक करना है, कोई दूसरा सा फॉन्ट यहाँ पर ले लेना। तो मैं ये वाला फॉन्ट ले लेता हूँ। इस फॉन्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके डाउनलोड कर लेना दोनों फॉन्ट को, ठीक है। एक हिंदी फॉन्ट एक दूसरा फॉन्ट है। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से आपको आगे आ जाना है। आगे आने के बाद इन तीनों में आप अलग अलग कलर रख लेंगे। तो ऊपर वाली लाइन पर क्लिक करना है, कलर से यहाँ पर आप कलर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं ग्रीन कलर को ले लेता हूँ और बीच वाले पर क्लिक करना है, लाइन पर कलर पर क्लिक करना है, बीच में क्लिक करके ग्रीन कलर ले लेना है और लायरिक्स पर क्लिक करना है और बीच में क्लिक करना है और यहाँ से आपको ग्रीन कलर ले लेना, यानी कि तीनों में एक ही कलर हो चुका है, ठीक है। और ये जो फॉन्ट है जो कि या, यारा गेला, तो ये नीचे नीचे लाइन पे इस पर आप क्लिक करेंगे, एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ये वाला फॉन्ट आपको लेना होगा। ये एक हिंदी फॉन्ट है जो कि मैं आपको बता दूंगा इसका कैसे यूज किया जाता है, वो अभी मैं आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा। इस फॉन्ट को पहले आप डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको व्यू ऑल फॉन्ट पर क्लिक करना है। अलाइट मोशन में आने के बाद व्यू ऑल फॉन्ट पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, इंपोर्ट फॉन्ट पर क्लिक करना है। जहाँ पर भी आपका फॉन्ट है आप सिंपल से उस पर जाएंगे और उस फॉन्ट पर सिंपल से क्लिक करेंगे तो वो फॉन्ट आपका डायरेक्ट अलाइट मोशन में ऐड हो जाएगा। यही फॉन्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे और इसका जो कोड है वो मैं निकाल रखा है, आगे मैं आपको बता देता हूँ कैसे कोड निकालना है, ठीक है। यहाँ पर ये लाइन डालने के बाद आप यहाँ पर ये लाइन डालने के बाद आप आगे आएंगे और बीच में क्लिक करके आपको पेस्ट थ्री थ्री लेयर कर लेना है। अगले पॉइंट पर जाएंगे, अगला पॉइंट यहाँ तक इस पर जाएंगे, यहाँ से आपको तीनों पॉइंट की साइज यहाँ तक रखनी हुई तीनों लाइनों की। तो किसी भी एक लाइन पर क्लिक करेंगे, स्पीड वाले ऑप्शन से जस्ट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, दूसरी लाइन पर क्लिक करेंगे, स्पीड वाले ऑप्शन से जस्ट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, तीसरी लाइन पर क्लिक करेंगे, स्पीड वाले ऑप्शन से जस्ट आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ से आपको बैक आना, आपको जाना है नोटपैड में और आपको देख लेना कि कौन सी लाइन आ रही है। तो हमारी ये लाइन आएगी, महफिल छोड़ दी, इस लाइन को मैंने यहाँ से कॉपी किया इस तरीके से। उसके बाद आपको क्या करना है, डायरेक्ट आपको आ जाना है, एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था, उस एप्लीकेशन का नाम है इंडियन फॉन्ट कन्वर्टर। फॉन्ट मैं आपको देने वाला हूँ वो एक हिंदी फॉन्ट है और उसका यूज, उसका कोड आपको निकालना पड़ेगा। उसके लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा इंडियन फॉन्ट कन्वर्टर, जो कि गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, इंडिया फॉन्ट ये लिखा हुआ है Unicode M S India font, इस पर आपको क्लिक करना है थ्री नंबर पर। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपल से ऐड आएगी, क्लोज करेंगे और जो लायरिक्स अपनी हमें कॉपी की उसको पेस्ट करने करने इस तरीके से। उसके बाद आपको बीच में Unicode M S India font, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ से आपको ऐड आएगी, इसको आप स्किप कर देंगे पाँच सेकंड की। बाद आपको यहाँ पर कॉपी कर देना, कोड यहाँ पर कॉपी हो जाएगा। उसके बाद आपको वापस डायरेक्ट आ जाना है अलाइट मोशन में। आने के बाद अब आपको क्या करना है, इस कोड का कैसे यूज करना है। बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे, अगली लाइन को चेंज करने के लिए आपको नीचे क्लिक करना है और आपको एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसको आप यहाँ से हटा देंगे क्योंकि ये पहले वाला कोड है।
और अभी जो लायरिक्स आ रही है आप जस्ट आप उसको क्लिक करके यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट करेंगे और वही फॉन्ट इसमें रहेगा, तो इसमें आपको कुछ भी चेंज करने की जरूरत है। अपने नाम को सही तरीके से लेने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है, इसको बिल्कुल मिडल में ले लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बीच में क्लिक करना है, इस लायरिक्स को आपको नीचे लेना है और स्पेस दे देना है। तो इस तरीके से यहाँ पर स्पेस हो जाएगा। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप इसको परफेक्ट तरीके से बिल्कुल बीच में सेट कर देंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद आगे आगे देखते हैं इस तरीके से आपकी लायरिक्स चेंज हो जाएगी। इसके अंदर जो भी कलर आप रख, रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। उसके बाद आपको अगले पॉइंट पर जाना है। अब आपको वापस क्या करना है, यही लाइन है तीन, ये जो तीनों लाइनें अभी हमने कॉपी की, ये तीनों लाइनें वापस आगे आएगी, तो यहाँ पर आपको उनको भी यहाँ पर पेस्ट कर देना है। आगे आना है, सबसे आगे आने वाले इन तीनों लाइनों को आपको सिलेक्ट करना है इस तरीके से। बीच में क्लिक करके आपको कॉपी थ्री लेयर करना है और यही लाइन यहाँ से आएगी, आए यहाँ पर आएगी, तो आपको बीच में क्लिक करके पेस्ट थ्री लेयर कर लेना है। इन लाइन की साइज आपको इस पॉइंट तक रख लेनी है। और उसके बाद दूसरी जो लाइन है ये वाली, इस लाइन को आप यहाँ से कॉपी करेंगे और इसको आप यहाँ पर लाएंगे, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन से बीच में क्लिक करके आपको पेस्ट थ्री लेयर कर लेना है। उसके बाद आपको ये जो तीन लाइनें हैं ये वाली महफिल छोड़ दी, इस लाइन को आप कॉपी करेंगे और वापस आपको यहाँ पर जो बड़ी लाइन आ रही है वहाँ पर पेस्ट कर देंगे। वापस यही लायरिक्स आएगी, उसको आप डाल देंगे। फटाफट यहाँ तक वो लाइनें डाल देता हूँ, सेम लाइनें। यहाँ पर आप देख सकते हैं लायरिक्स हमने कंप्लीट तरीके से डाल दी है। जो आगे तीन लाइनें आ रही थी वो हमने पेस्ट कर दी है और उसके बाद वापस वही लाइन आ रही थी तो वो जो हमने डाल दी है। यहाँ पर हमने दो लाइनें अलग डाली है जो कि आ रही है, तो ये लायरिक्स आप डाल देंगे। उसी तरीके से आपको कोड डालना है, कॉपी करना है और वापस आपको डाल देना है जो लाइन आ रही है। और कोड कैसे निकालना मैंने अभी आपको बता दिया। तो यहाँ से हमको करने होंगे, लेकिन हमको क्या करना है, इस वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। तो यहाँ से आपको डायरेक्ट बैक आ जाना है। बैक आने के बाद इसी प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको बीच में क्लिक करके डुप्लीकेट कर लेना है। अब हमारे टोटल दो प्रोजेक्ट हो चुके हैं, सेम दो प्रोजेक्ट हो चुके हैं। तो ऊपर वाले प्रोजेक्ट पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर से आप क्या करेंगे, जहाँ तक लायरिक्स है वहाँ तक ही आप इस प्रोजेक्ट को रखेंगे। तो लायरिक्स हमारी यहाँ तक होगी, तो लायरिक्स हमारी यहाँ तक है, ठीक है, तेरह सेकंड तक यहाँ से आप देखते हैं लायरिक्स हमारी यहाँ तक है। तो म्यूजिक को फालतू को यहाँ से हटा देना है। अब हमारा वीडियो हो चुका है ओनली तेरह सेकंड का। आपको सेटिंग के पास वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है, वीडियो को सिलेक्ट करके इसको एक्सपोर्ट कर लेना है, क्योंकि जो लायरिक्स अभी हमने डाली है ना उसके अंदर हम ग्लो इफेक्ट लगाएंगे, ठीक है। ये जो लायरिक्स है मैंने इसको एक्सपोर्ट कर रखा है, तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। ये जो लायरिक्स है इसमें आपको ग्लो इफेक्ट लगानी है, तो इस वीडियो को यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल में नोट वीडियो एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये एप्लीकेशन भी आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना नोट वीडियो को, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आपको प्लस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या करना है, ये जो प्लस यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड कलर के अंदर प्लस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। मीडिया पे क्लिक करना है, वीडियो पे क्लिक करना है। जो वीडियो अभी आपने एक्सपोर्ट किया था अलाइट मोशन से, तो उस वीडियो को मैंने एक्सपोर्ट कर रखा है, तो उस वीडियो को मैं यहाँ पर सिलेक्ट करके ऐड कर लेता हूँ, जो कि ये रहा। इसको आप जैसे क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। आप इसको प्ले करके देख सकते हैं, इसके अंदर कोई भी ग्लो इफेक्ट नहीं है। ग्लो इफेक्ट लगाने के लिए आपको यहाँ पर व्हाइट कलर के अंदर प्लस पर क्लिक करना है, यहाँ से आपको असिस्ट इस पर आपको क्लिक करना है। फर्स्ट में जो इफेक्ट है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद डायरेक्ट आपको कुछ भी, भी कुछ भी नहीं करना है।
ग्लो इफेक्ट लग चुकी है। आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है, ग्रीन पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, आपका वीडियो यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट होने के बाद डायरेक्ट आपको वापस अलाइट मोशन को ओपन कर लेना है। तो हमारा वीडियो वहाँ से एक्सपोर्ट हो चुका है और आपको क्या करना है, इस प्रोजेक्ट को यहाँ से क्लोज कर देना है, आगे आना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट करके यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। जो को हमने डुप्लीकेट जो हमने डुप्लीकेट प्रोजेक्ट बनाया उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये प्रोजेक्ट हमारा आ चुका है डुप्लीकेट वाला। और ये पर जितनी भी लाइक्स लाइनें आ रही है आप इसको इस तरीके से सिलेक्ट करके डिलीट कर देंगे, क्योंकि इनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ पर वीडियो को एक्सपोर्ट कर लिया है और उसके अंदर जो इफेक्ट हमने डालनी थी ग्लो इफेक्ट वो हमने डाल दी है। तो मैं इन सभी को इस तरीके से सेलेक्ट करके यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको पॉइंट पर आ जाना है। अब आपको यहाँ से फ़ोटो ऐड करने होंगे। तो अब आपको क्या करना है, पहले फ़ोटो ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारी फ़ोटो स्टार्ट होंगे। प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर जहाँ पर भी आपके फ़ोटो रखे हुए हैं, जो फ़ोटो मैं यूज करने वाला हूँ वो आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, तो आप वहाँ से उनको ईजिली डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पर मैं फ़ोटो को सिलेक्ट करके ऐड करता हूँ। उसके बाद आपको प्लस पे क्लिक करना है, फ़ोटो ऐड हो जाएगा। थ्री लाइन पर क्लिक करके आपको फिल कॉम्पोजिशन एरिया करना है, अगले पॉइंट पर जाना है, फालतू फोटो को हटा देना है। फोटो पर क्लिक करना है, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और आपको दूसरे फोटो को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कॉम्पोजिशन एरिया करना है, अगले पॉइंट पर जाना है, फालतू फोटो को हटा देना है, फोटो पर क्लिक करना है, प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है और तीसरे फोटो को ऐड करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कॉम्पोजिशन एरिया करना है, अगले पॉइंट पर जाना है, इसको हटा देना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ तक फोटो ऐड कर देना है जहाँ तक आपका सॉन्ग है उन्नीस सेकंड तक। तो मैं सारे फोटो को ऐड कर देता हूँ फटाफट। पर हमने यहाँ पर सारे फोटो को ऐड कर दिया। आपको यहाँ से बैग आ जाना। बैग आने के बाद आपको स्नैक इफेक्ट में जाना है। यहाँ से आपको एक फ़ोटो मिलेगा, ये वाला फोटो, इस पर आप क्लिक करेंगे, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको बैग आ जाना है उसी प्रोजेक्ट में जो अभी हम बना रहे हैं। आने के बाद यहाँ से आपको आगे तो खाली मिलेगा और जहाँ से आपके फ़ोटो स्टार्ट हो रहे हैं वहाँ पर आप आएंगे, फोटो पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। फोटो पर क्लिक करके आगे आएंगे और वापस आपको दूसरे फोटो पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। वापस आपको तीसरे फोटो पर क्लिक करना है, यहाँ से आपको तीसरे फोटो पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। तो इसी तरीके से आपको सारे फोटो में यही इफेक्ट डाल देनी है। मैंने यहाँ पर सारे फोटो में वही इफेक्ट डाल दी है। तो आप वापस जहाँ से फोटो स्टार्ट हो रहे हो रहे हैं वहाँ पर आप आएंगे। आने के बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है, व्यू पे आपको क्लिक करना है। एक लाइट इफेक्ट का टेम्पलेट मैं यूज करने वाला हूँ कुछ इस तरीके से, जो आपको दे दूंगा, उसको आप सिलेक्ट करेंगे, उसको आप डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आपको प्लस पर क्लिक करना है, यहाँ से आपका लाइट इफेक्ट का टेम्पलेट आ जाएगा। टेम्पलेट पर आपको क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कॉम्पोजिशन एरिया करना है और यहाँ से आपको ब्लेंडिंग और ओपासिटी पर क्लिक करना है, लाइटन पर क्लिक करना है, आपको स्क्रीन पर क्लिक कर देना है तो ब्लैक कलर हट जाएगा। टेम्पलेट पर क्लिक करके आगे आएंगे, आपको लास्ट में जाके देख लेना कि कहाँ तक स्टेटस है, तो स्टेटस हमारा इस पॉइंट तक है। ऊपर जाएंगे और यहाँ से टेम्पलेट को फालतू को हटा देंगे।
यहाँ से तो हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, सबसे आगे आ जाना है और यहाँ से आपको सबसे आगे आने के बाद प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और जो वीडियो अभी आपने एक्सपोर्ट किया था ग्लो इफेक्ट वाला, तो व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे, उस वीडियो को आप यहाँ पर सेलेक्ट करके ऐड करेंगे। तो ये रहा हमारा वीडियो, यहाँ पर अब ग्लो इफेक्ट लग चुकी है इसके अंदर। उसके बाद आपको प्लस पे क्लिक कर देना है तो वीडियो आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। वीडियो के अंदर भी आपको म्यूजिक मिलेगा, तो वीडियो पर क्लिक करना है, इसकी आवाज़ आप यहाँ से बंद कर लेंगे क्योंकि म्यूजिक हमने ऑलरेडी ऐड कर रखा है। तो अब हमारा हमारा जो स्टेटस वो पूरी तरीके से कंप्लीट बन चुका है। ये जो वीडियो है, अगर आप आपको ये वीडियो चाहिए, मैंने ऑलरेडी बना रखा है, तो आप मुझे बता देना कमेंट में, मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा, तो आप डायरेक्ट क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको इतनी सारी प्रॉब्लम होती है तो, ठीक है। उसके बाद आपके डायरेक्ट यहाँ पर जैसे वीडियो खत्म होगा तो आपके यहाँ पर फोटो स्टार्ट हो जाएंगे और ज़्यादा है तो वीडियो को आप यहाँ से हटा देंगे। उसके बाद आपको फ़ोटो स्टार्ट हो जाएंगे, तो यहाँ पर आप अपनी वाटरमार्क कुछ भी ऐड करना चाहते हैं ऐड करेंगे। सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वीडियो को सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे।